टीम इंडिया के रन मसीन विराट को हली अपनी कप्तानी में इस समय टीम को बुलंदी पर पहुंचा रहे हैं। बता दें कि विराट के वल खेल ही नहीं बलकि समाजिक मुद्दों पर भी ध्यान देते रहे हैं। अभी हाली में विराट ने People for the Ethical Treatment of Animals पेटा की और से राजस्थान के वन्यों पर्यावरण मंत्री को पत्र लिखकर नमबर 44 से पहचाने जाने वाले हाथी को पुनरवास के अंदर में भेजने की मांग की है। अमेरिकी परियाटकों के एक समूने पिछले साल जून में अमेर कीले में आठ लोगों को बेहध हिंसक तरीके से हाथी को पीटते हुए देखा था और इस हाथी को इस्तमाल अभी सवारी ढोने के लिए किया जा रहा है। कोहली ने पत्र में लिखा आप एसेवर किरकेटर के रूप में मुझे अपने देश का प्रतिनी थी तो करने पर गर्व है लेकिन जब मुझे नंबर 44 पर पिछले साल घ्रडित हमले का पता चला तो मुझे काफी सरमहसूस हुई। उन्होंने कहा जानवरों के खिलाप हिंसा पूरी तरह से अश्विकार हैं गैर कानूनी शब्द का जिक्र करने की जरूरत नहीं है हमारे देश में हाथी के साथ इस तरह का बरताव नहीं हो सकता। मैं आप से विंति करता हूं कि आप नंबर चवालिस को प्रतिश्ठित पुनरवास के अंदर में भेजने में मदद करें जिससे कि उसे वह देख रेक मिल सके नेक्स्ट नाइनी स्पोर्ट शेव वरुन की रिपोर्ट